हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए शुरू करते हैं आज का Ulat Pulat Padhai। बहुत दिनों से Ulat Pulat Padhai नहीं हुआ, तो चलिए शुरू करते हैं। आज हिंदी में कुछ मुहावरे आपको सिखाऊंगी। अगर आप जानते हैं वेरी गुड, अगर आप नहीं जानते हैं then सुनिए। ओके, रफू चक्कर होना मतलब भाग जाना। अक्सर ही ऐसा होता है, आपके कभी ना कभी होता है, कोई ना कोई आपका कुछ ना कुछ लेके रफू चक्कर हो जाता है, तो you can use this word. Rafu Ghore par sawar hona मतलब बहुत ही जल्दी जल्दी में होना, तो उसे कहा जाता है घोड़े पर सवार होना। Kolu ka baail, बहुत ही मेहनती। और एक इंटरेस्टिंग बोलते हैं आपको, Chikna Ghara. Chikna Ghara का मतलब किसी की बात का कोई असर ना होना। आप किसी को कुछ बात कहे लेकिन उस बात का उस इंसान पे कुछ असर ही ना होना, तो उसे कहा जाता है Chikna Ghara. होता है आग में घी डालना, मतलब कोई गुस्सा है उस गुस्से को और ज्यादा भड़काना, उसे कहा जाता है आग में घी डालना। ओके, Dakar Jana, खा जाना। मैं मोमो खा रही थी, अचानक से कोई आया और पूरा डकार लिया। Angar ugalna है ना, angar ugalna मतलब बहुत गुस्सा करना, बहुत ही खरी खोटी सुनाना। तो चलिए ये तो हो गया हिंदी में कुछ, अब चलिए चलते हैं इंग्लिश में, because British तो चले गए लेकिन हमें इंग्लिश का गुलाम बना के चले गए। तो चलिए सीखते हैं कुछ इंग्लिश में। To look daggers, to look daggers का मतलब है लुक्ड एंग्रीली। कोई अगर बहुत ही गुस्से से आपको देखे तो उसे कहा जाता है to look daggers. Then comes to hush up. To hush up the matter, that means to prevent people from knowing. So if I say, if मैं और मेरे फ्रेंड बात कर रहे हैं, then if I say, hey, hush up the matter, then क्या we prevent someone from knowing whatever we are talking. Okay, ठीक है। तो चलिए हो गया एक तो to look daggers, to hush up the matter, and चलिए और चलते हैं कुछ खुराफाती। My hands are full, you know, ये भी है फुल। अगर कोई, अगर आप कोई काम कर रहे हैं, ओके, एंड काम पे काम कोई दे रहा है, then you are unable to, आपको नहीं करना है, आपको वो काम भी नहीं करना, तो आपको बोलना है नहीं मैं बहुत बिजी हूँ। Then instead of saying मैं बहुत बिजी हूँ, you can say my hands are full, मतलब आपके पास बहुत सारा काम है करने के लिए, ठीक है। तो कभी-कभी इंग्लिश यूज़ करना बहुत फ़ायदेमंद भी होता है। वो होता है ना, अगर आप इंग्लिश यूज़ करेंगे तो उसको थोड़ा सा वेट ज़्यादा मिलता है इन टुडेज ज़माना। ओके, तो जो भी हो, तो you can say my hands are full darling. Next one is pull pull yourself together. Pull yourself together मतलब टू काम डाउन। कोई झगड़ा कर रहा है, एक्साइटेड है या कुछ भी, कुछ दूसरा प्रॉब्लम हो रहा है या मन खराब है या, या कुछ भी है, then if you are telling pull yourself together मतलब टू काम डाउन, मतलब चलो बहुत कुछ उलट पुलट पढ़ाई मैंने करा दिया।
अगर कोई to ठीक है।
मैंने ये, मैंने ये जो सेक्शन है, ये जो मैं अभी वीडियोस कर रही हूँ, उसका नाम मैंने Ulat Pulat Padhai इसीलिए रखा है क्योंकि एक्चुअली में ये पढ़ाई उलट पुलट पढ़ाई ही है, क्योंकि ये आपको किसी भी चीज़ में फ़ायदा नहीं देने वाला, सिर्फ बातों करने में फ़ायदा दे सकता है। ऐसे कोई एग्ज़ाम में या कुछ भी I don't think so कि आपको कोई फ़ायदा देगा। तो चलिए टाटा बाय, मिलते हैं। अब मेरे कृष्णा को देखिए, राधे कृष्णा को। हम्म, मिलते हैं फिर से किसी उलट पुलट पढ़ाई के साथ। अगर सीधा साधा पढ़ाई भी चाहिए, सीधा साधा पढ़ाई is for the school going children, जहाँ पे प्रॉपरली कुछ सिखाऊंगी मैं। एंड Ulat Pulat Padhai is for us, जिसे कोई काम धाम नहीं रहता तो वो उलट पुलट पढ़ाई देख सकते हैं, बोलने वाली हूँ। ठीक है, चलिए टाटा बाय, मिलते हैं Ulat Pulat Padhai या Vlog या सीधा साधा पढ़ाई। चलो बाय। एक जाते जाते और एक बोल देते हैं, रुकिए। अ स्लो Coach, ढीला ढाला इंसान, मतलब कोई इंसान है जो आपको आप कर मतलब कुछ भी काम दे, धीरे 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 करेंगे, पढ़ाई हो या कुछ भी हो, बहुत ही धीरे धीरे करेंगे, तो उस उन लोगों को कहा जाता है a slow coach. One who is very slow in whatever he does, that person is called a slow coach. ठीक है, चलिए टाटा बाय, बहुत कुछ हो गया आज, चलिए बाय। ए सिट बाय मी मतलब हमारे पास बसो। यही था आज का Ulat Pulat Padhai। तो Ulat Pulat Padhai में मैंने देखा है ज़्यादातर मैं शायद आपको झगड़ा करना ही सिखा रही हूँ, लेकिन झगड़ा करना इन ए वेरी प्रॉपर वे। ठीक है, चलिए चलते हैं, टाटा बाय, मिलते हैं फिर से किसी उलट पुलट स्टडीज़ के। अगर पसंद आए तो लाइक कर, लाइक कीजिएगा, देन मैं, मुझे भी बनाने में बहुत इंटरेस्ट लगता है। लाइक ही नहीं आता तो कैसे होगा।